आप लोगों से दो मिनिट बात कर सकती हूं आज अगर हम लोग अच्छे से खाना खा रहे हैं इसका कारण कौन है आप बता सकते हैं माई मम्मी, you know, बहुत अच्छा खाना बनाती है नो, हमारा लसु ये बहुत अच्छा खाना बनाता है किसान, किसान की वजय से ही आज हम लोग अच्छा खाना खा रहे हैं येस, हीस राइग, किसान अगर महिनत करके फसल ना होगाए तो हमें अनाज ना मिले सच तो ये है गाइस कि हमारे पुर्खे किसान ही है नो, नो, माई फादर इस डॉक्टर हिस फादर? फादर, माई फादर इस लॉयर, माई ग्राणफादर इस लेक्टरार वाट आज बाओ ये ग्रेट ग्राणफादर? अब बन मैट हैलो, टैडी, आपके ग्राणफादर क्या करते थे? वो किसान थे बिटा, हमारी सो एकड़ जमीन थी अच्छा, सॉर्डी, ही वाज़ फाउंगर अगर हम गराई से इसे देखे तो हम सब के बाप दादा किसानी थे लेकिन अभी ये टॉपिक किसली है नंदू? अगर हमें सालरी जाता मिले तो हम अपनी जॉब छोड़ कर किसी भी देश जाने को तैयार हो जाते है लेकिन अगर किसान बर्बाद भी हो जाए तब दी फसल वोना भन करता रहता है अगर किसान फसल बोना बंद कर दे अना जुगाना बंद कर दे तो हम लोग जंग से नहीं भूग से मर जाएंगे और वैसे भी आज किसान बहुत परिशान है मेरे गाउं के किसानों की फसर हराब हो गई है और साहुकर जलाद उन बेचारों की जमीन हड़पने की कोशिश में है अज यह मेरे गाउमें हो रहा है कल तुम्हारे गाउं में भी हो सकता है तो फिर क्या करना चाहे है नंदू हम यंग जेनरेशन हम चाहिए तो किसानों की तकलीफ दूर कर सकते हैं समझानी नंदू हमें उनकी मदद करनी चाहिए अगर आप लोगी नेक काम करना चाहते तो अपकी सेविंग में से थोड़ी पैसे चांसफर कर सकते हैं यह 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 नंदू की वजे से मुझे मेरे प्रदादा याद आ गए हां मुझे भी याद आ गए कि आख सुआ है प्रदादा की मदद की थैंक्यू वेरी मच्छ आज मुझे ऐसा लगा कि मैंने अपने परदादा की मदद की थैंक्यू वेरी मच्छ बाइ मैं नंदू बोल रही हूं किसानों का टोटल कितना कर्जा पाकी है बोलो अरे क्या बच्छो